हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel computer gyan book. स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस प्यारे से YouTube channel में। दोस्तों मैं आज आपके लिए वीडियो लेके आया हूं HTML का एपिसोड 12। दोस्तों जिसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि जो है आप heading कैसे लगा सकते हो, हॉरिजेंटल रूल्स जो है आप एक वेब पेज के अंदर कैसे लगा सकते हो। ठीक है दोस्तों, अगर आपको heading लगाना सीखना है, हॉरिजेंटल रूल्स सीखना है तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक और सीखते रहिए वेबसाइट डिजाइन करना। देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया तो कर दीजिए और कमेंट आपको वीडियो देखने के बाद करना है। और दोस्तों सब्सक्राइब आपको कर लेना है। अगर आप हमारे से प्रोग्रामिंग HTML, C language ये सीखना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ ही आपको घंटे का निशान जो है ध्यान से ऑन कर लेना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपसे मिस ना हो पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं एपिसोड 12। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि हमारा जो है पहला टॉपिक होगा, पहला टॉपिक हमारा है एच heading. ठीक है दोस्तों, heading हमारा पहला टॉपिक होने वाला है। अब दोस्तों heading क्या होती हैं, जैसे मान लो आपने एक टॉपिक लिया कोई भी, जैसे राजस्थान टॉपिक लिया आपने, तो राजस्थान आपका क्या हो गया, heading हो गया, और वो जो है आप heading के रूप में लगा सकते हो। जैसे आप कोई भी टॉपिक लिखना प्रारंभ करते हो तो उससे पहले आप heading डालते हो, तो वो heading जो है आप एक वेब पेज के अंदर कैसे डाल सकते हो और कौन सी टैग से आप डाल सकते हो। अगर दोस्तों मैं बात करूं heading कितने प्रकार की होती है, तो heading, अगर heading की हम बात करें तो heading हमारी होती है h1 से लेकर के h7 तक। ठीक है दोस्तों, हमारी होती है h1 से लेकर h7 तक। अगर आप दोस्तों इनके बारे में जानना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूं, h1 जो होती है वो सबसे बड़ी heading होती है, h2 इससे छोटी होती है, h3 फिर छोटी, ऐसे जो है साइज इनकी छोटी होती जाती है। ठीक है दोस्तों, तो जो है ये heading 7 है। आप ये सोच रहे हो कि इनके नंबर के अनुसार इनकी साइज होगी, तो नंबर के अनुसार साइज नहीं है दोस्तों। h1 अगर आप लगाते हो तो बड़ी साइज में टेक्स्ट आ जाएगा और अगर आप h7 लगाते हो तो छोटी साइज में टेक्स्ट आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये जब मैं आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा तब आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब आता है हॉरिजॉन्टल रूल्स, जिसकी टैग को हम यूज करते हैं एच आर से। देखिए दोस्तों, एक होता है वर्टिकल और एक होता है हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल हाइट के रूप में इस तरीके से होता है और वर्टिकल हमारा इस तरीके से होता है तिरछा। हम इसमें हॉरिजॉन्टल रूल्स लगाना सीखेंगे, हॉरिजॉन्टल का साइज सीखेंगे, हॉरिजॉन्टल रूल्स लगाना सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो।
तो सबसे पहले आपको मैंने जो इंस्टॉल करवाया था नोटपैड प्लस प्लस, वो आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर ही लिख देता हूँ प्लस प्लस और इंटर दबा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा नोटपैड प्लस प्लस आ गया है। अगर दोस्तों आपको नहीं पता है कि पिछला जो टॉपिक है वो कौन सा था, तो आपको मैं आई बटन पे लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाकर के देख सकते हो एपिसोड 11 इसका। ठीक है दोस्तों, तो अभी जो है मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे इनकी आवश्यकता नहीं है। तो मैंने ये जो है डिलीट कर दिया है यहाँ से। ये लेसन मैंने आपको बताया था ब्लैकआउट का, तो इसको मैंने डिलीट कर दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है एच वन, एच वन और यहाँ पे एच वन लिखने के बाद आपको यहाँ पे heading डालना है अपना। जैसे मैं अभी इसका heading डाल रहा हूँ राजस्थान। ठीक है दोस्तों, ये मैंने यहाँ पे heading डाल दिया और यहाँ पे मैंने एच वन को कर दिया क्लोज। और अब मैं जो है इसको कर देता हूँ सेव। तो हमारी पैंतालीस डॉट HTML के नाम से ये फाइल सेव है, तो मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ। इसको कर देता हूँ मैं मैक्सिमाइज, यानी छोटा सा कर देता हूँ। और यहाँ पे 45 नंबर का जो है अपना फाइल चेक कर लेंगे, तो हमारा फाइल ये रहा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा फाइल रहा, ये आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे ये हमारा फाइल रहा। तो इसके ऊपर हम करेंगे क्लिक। जैसे हम क्लिक करते हैं हमारा जो है heading यहाँ पे आ चुका है राजस्थान। ठीक है दोस्तों, इसका जो साइज वगैरह है इसको लेफ्ट साइड में लेके जाना है, सेंटर साइड में लेके जाना है, वो आप यहाँ से लेके जा सकते हो। उसका मैं एक वीडियो और बना दूंगा तो आपको कैसे इसको लेके जाना है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे इसको हम कर लेते हैं कॉपी। यहाँ से इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इसको कर देंगे कंट्रोल सी और यहाँ पे इंटर दबा करके यहाँ पे कर लेंगे पेस्ट। अब दोस्तों मैं ये इसका साइज देखना और जब मैं एच टू यहाँ पे यूज करूंगा तो इसका साइज आप देखना। तो जैसे मैंने यहाँ पे एच टू यूज कर लिया। अब आपको मैं सेव कर देता हूँ इसको, और सेव करने के बाद मैं इस वाले पेज पे क्लिक करके इसको कर देता हूँ रिप्लेस। अब देखिए यहाँ पे इसका साइज जो है बिल्कुल छोटा आया है। अब मैं दोबारा से यहाँ पे इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी दबाता हूँ और फिर यहाँ पे कंट्रोल वी दबाता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने वी दबा दिया। अब मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ एच थ्री। यहाँ पे मैंने एच थ्री यूज किया और यहाँ पे मैं ले लिया एच थ्री यानी heading तीन, और कंट्रोल एस दबाया, फिर मैं यहाँ पे क्लिक किया और इसको किया रिफ्रेश। अब देखो इसका साइज इससे छोटा आया है। ऐसे दोस्तों आप यूज करते जाओगे साइज छोटा होता जाएगा। ऐसे आप जो है heading काम में ले सकते हो। अब मैं बात करूं अगर हॉरिजॉन्टल की, हॉरिजॉन्टल रूल्स जो है वो आप कैसे लगा सकते हो। तो यहाँ पे हम एक पैराग्राफ स्टार्ट करेंगे। तो पैराग्राफ स्टार्ट करने के लिए आपको पी यहाँ पे लेना है और यहाँ पे लिखना माय नेम इज कृष्ण। मैंने ये नाम डाल दिया इसका और यहाँ पे मैंने पी को कर दिया क्लोज। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने पी को बंद कर दिया। अब दोस्तों मुझे क्या करना है कि यहाँ लिखना एच आर, ऐसे मैं एच आर डाल देता हूँ।
और ये मैंने इसको कर दिया बंद और यहाँ पे बंद कर देता हूँ इसको। और अब मैं इसको कर देता हूँ सेव। तो मैंने यहाँ पे फाइल में गया और सेव पे क्लिक किया, यह मैं कंट्रोल एस दबा दिया था पहले ही, तो यहाँ पे कर दूंगा रिफ्रेश। अब देखिए यहाँ पे ये जो है माय नेम इज आ गया है और यहाँ पे एच आर अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ और इसको कर दूँ फाइल में सेव और इसको करता हूँ रिफ्रेश, तो यहाँ पे देखिए horizontal line जो है हमारी आ चुकी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमारी क्या आ गई, लाइन आ गई एक। तो दोस्तों इस तरीके से जो है हॉरिजॉन्टल रूल्स आप डाल सकते हो। अगर आपको इसको साइज बढ़ाना है तो यहाँ पे आपको लिखना है साइज, एस आई जेड ई और बराबर यहाँ पे आपको डालना है ट्वेंटी। ठीक है दोस्तों, और फाइल में जाना है, सेव करना है इसको। सेव करने के बाद इसको यहाँ पे कर देना है आपको रिफ्रेश ऐसे। तो ये देखिए यहाँ पे इसकी साइज जो है ट्वेंटी हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको साइज दिखा रहा होगा, ये, ये साइज इसका ट्वेंटी हो चुका है। अगर आप इसको वन रख दोगे तो ये वन हो जाएगा। यहाँ पे जैसे मैं अभी इसको वन रख रहा हूँ तो यहाँ पे कंट्रोल एस दबा के इसको कर दिया सेव और यहाँ से कर दिया रिफ्रेश, तो ये देखिए ये वन हो गया। तो दोस्तों ये हमारा जो है हॉरिजॉन्टल रूल्स जो है डल चुका है। ठीक है दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको कहीं दिक्कत आती है प्रैक्टिकल्स में तो आप हमें कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा, ताकि हम आपको क्लियर कर सकें कि आपको दिक्कत कहाँ आ रही है। और दोस्तों रही बात इनके नोट्स की, तो जैसे ही हमारे tutorial कंप्लीट हो जाएंगे, जितने भी इसके tutorial बनते हैं वो tutorial कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद में जो है मैं एक मैं आपको बता देता हूं कि आपको मुझे फॉलो कर लेना है, ज्वाइन कर लेना है। किसके ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। और मेरे को इंस्टाग्राम पर आपको फॉलो कर लेना है, ताकि आप मुझे मैसेज करके बता सको कि सर आपके tutorial कंप्लीट हो गए हैं, आप हमें इसके नोट्स दे दीजिए। ठीक है, तो मैं आपको नोट्स दे दूंगा। और दोस्तों दूसरी बात, आप मुझे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर लीजिए, तो फेसबुक पेज पर भी मैं tutorial डालता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।